Hello Friends, मैं अनामिक आप, मेरे किसीद में आप सभी का श्वागत है Friends, आज मैं आटे का पुवा बनाना बताऊंगी इसे बनाना बहुत ही आशान है और खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है मैं देखा भी पुवा हमने बना रखा है पर आटे का पुवा बहुत हेल्दी होता है, इसे बच्चे बड़े सब पसंद करती हैं और ये अशानी से बन जाता है, तो इस रेश्पी को आप तरू ट्राइ कीजिए और मेरी सेनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कॉमेट करना मत भूलिए तोड़ी गेफू का आटा, ये दो शोग्राम आटा है, शोग्राम हम शकर लेंगे, एक चमच शौफ और तलने के लिए हम वेजी टेबल आइल लेंगे, तो सबसे पहले हम एक बड़ा शा बॉल लेंगे और उसमें हम गेफू के आटे को डाल देंगे, आटे को हमने चान के रखा है, चानना ज़रूरी होता है और आटे में हम शकर को मिक्स करेंगे, तो आप मीठा अपने अनुशार थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकती है ज़्यादा मीठा खाना है तो चार चमच और बढ़ा दीजिए, कम खाना है तो चार चमच कम कर सकते हैं और यह शौफ जो है, इसको हमने हधेरियों पे मैश दिया है, इसे भी हम डाल देंगे, अब हम इसमें पानी डालेंगे तो हम पानी थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, जरूरत पढ़ने पढ़ हम कम ज़्यादा कर लेंगे अब हम एक विक्स के सहारे इसको मिक्स करेंगे तो ऐसे ऐसे हम इसे चलाते हुए धीरे धीरे घोल को तयार करेंगे पूए के घोल आप सबको पता होगा पकोड़े के घोल के जैसा हमी बनता है और जिसे नहीं पता होगा, वो जान जाएंगे कि कैसे हम घोल तैयार करते हैं तो घोल को हमें एकदम आडाम आडाम से 3-4 मिनट तर ऐसे फीटना है पिल्कुल लम्स नहीं रहना चाहिए घोल काफी गाड़ी है, इसमें हम और पानी आड़ करेंगे और इसे हम धीरे धीरे ऐसे घोलेंगे पानी डालने के बाद हम इसे 4 मिनट तक कंटिनू हो ले हैं तो इतना वेटर तैयार करने में हमने एक देज ग्लास पानी लिया है घोल तैयार है, इसकी कंसिस्टेंसी हम आपको दिखा देते हैं बिल्कुल पकोड़े के खोल के जैसा होना चाहिए तभी पुगा अपना जो है अच्छे सिप में तयार होता है अब हमें क्या करना है, इसे धक के आधे घंटे के लिए फूलने के लिए छोड़ देना है तो हम आधे घंटे बेटर को रेष्ट करने देंगे अधा घंटा हो चुका है, अब हम बेटर चेक कर लेते हैं तो हम धकन को हटा के और एक बार बेटर को चेक करेंगे बेटर अपना फूल चुका है घोल को हम अच्छी तरफ फेटेंगे आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंची घोलने के बाद कितना बढ़िया ये गीर रहा है अब हम गैस की तरफ चलेंगे गैस पे हमने तेल रख लिया है अब हम गैस को आउन कर लेंगे तेल को हम अच्छी से गरम होने देंगे अब हम थोड़ा साथ गोल डालके बेटर कुछ चेट करेंगी तो आप देख सकते हैं गोल डालने की तुरंत बाद अच्छी से गरम हो चुका है अब हम इसमें गोल डालना शुरू करेंगे तो हम एक चम्ची गोल लेंगे ज्यादा नहीं लेना है और पीछे से हम ऐसे पोँच देंगे फिर हम इसको तेल में रहीगे से छोड़ेंगे तेल में छोड़ने के बाद हमें एक मिनट तक इसे छुना नहीं है एक मिनट बाद हम फिर पुगा को खरण करेंगे पुगा अपना खूल के उपर तैरने लगा है तो हम इसे एक मड़े से चर्ण कर लेंगे और दोनों साइड से हम मेडियम फ्रेम पे अच्छे से पुगा को सेंख लेंगे पुगा को बीच बीच में हम ऐसे प्रेस करेंगे इससे क्या होगा अंदर का वेटर जो है वही अच्छे से पर जाएगा बीच में का रहने का बिल्कुल चांसिस नहीं रहता है ऐसे प्रेस कर देने से अच्छे से पूइब रहते हैं तो आप देख सकते हैं दोनों साइट से पुवा का कलर ब्राउन हो गया है अब हम चम्ची की मलब से इसे निकाल लेंगे एक श्ट्रा तेल हम गिर जाने देंगे फिर हमने एक प्लेट पे टीशू बेपर रख लिया है अब हम इस प्लेट पर पुवा को ऐसे निकाल लेंगे और तो हम इसी तेल में फिर दुसरा पुवा डालेंगे एक एक चम्च हम गोल लेंगे और धीरे धीरे पुवा को हम तेल में छोड़ दे जाएंगे इसमें अपने आख से तैयार हो जाता है क्योंकि अपना बेटर जो है एकदम पकोड़े के घोर के जिर साथ तैयार किया जाता है आप देख सकते हैं एक मिनट के अंदर अंदर पुगा तेल के उपर तैयर के आजा रहा है तो इसे हम उलट लेंगे और इधर भी हम एक मिनट तक पका लेंगे बीच में हम धरने की मदद से फुगा को प्रेस करेंगे प्रेस करने का रेजन हमने आपको हता दिया अंदर जो भोल होता है और अच्छे से पक जाता है कच्छा रहने का बिल्कुल चांसस नहीं रहता है तो हमने ब्राउन होने तक ऐसे ही प्रेस करते हुए पुगा को पकाना है अब देखिए कितना बढ़ियां पुगा फुल के इतनी अच्छी तो पुड़ी भी नहीं फूलती होगी जैसे हमारे पुगा फुल रहे हैं और खाने में तो बड़े बच्चे सब पसंद करते ही हैं बनाना भी बहुत ही असान है तो आप देख सकते हैं पुगा अपना दोनों साइब से ब्राउन हो चुका है अब हम इसे की प्लेट में निकाल लेंगी तो आप देख सकते हैं अपनी पुगा जो है एकदम फूल के इंपर तेरने लगी है अब हम इसको ऐसे उलड़ लेंगी इतना सुन्दर पुगा फूल के कयार हुआ है तो हम मेलियम फ्लेंपे दूसरी साइब से भी इसे शेंक लेंगी बाकी के फूगा भी दालेंगे आटे का फूगा बनकर तयार है आपने देख लिया इसे बनाना अचान है और ये हेल्ड़े भी है बच्छे बड़े इसे सब पसंद करते हैं इसे हम कोई फी फ़स्टेबल भी बना लेते हैं जिरसे होली है खड़वा चौत है गनेश चौत ह या तीज ब्रद है इसे हमारे उतर परदेश में हर फ़स्टेबल भी बनाया जाता है जूतिया ब्रद करते हैं उसने भी हम हुआ बना लेते हैं तो फ्रेंड्स इस रेस्पी को आप ज़रो ट्राइ कीजिए और मेरी चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर क बीजिए और कमेंट करना मत भूली धन्यवाद आप